CCA की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं इनकलाब का मतलब हम उसको कह सकते उठो और जागो उन्होंने जो सबसे बड़ी बात कही वो सामराज्यवाद को नश्ट करने की बात कही तो भगत सिंग के विचार का एक लाइंग में मतलब है कि शोशन से मुक्ति हमारे सारंपूर में मच्दूरी कांदोलान इतना बड़ा एक आंदोलान हुआ शराब के ठेके के खिलापे कितना बड़ा आंदोलान आ भो किस ने किया उसमें پوری पहल पूरी भागेदारी पूरी लीडर्शीप महिलाओं के हाथ में आती और जब महिलाओं के हाथ में देश की दस फिजदी आवाम के बारे में नहीं सोचते थे वो देश की मेहनत कस आवाम के बारे में सोचते थे वो भारत के मजदूर और किसान के बारे में सोचते थे साथियो भगा सिंग ने कहा था इंकलाब की तलवार विचारों किसान परते जोती है तै करो किस और हो तुम आदमी के पक्ष में हो तै करो किस और हो तुम तै करो किस और हो तुम खुद को पसीने में भी गोना ही नहीं है जिन्दगी रेग कर मर मर के चलना ही नहीं है जिन्दगी कुछ करो के जिन्दगी की धोर ना कम जोर हो तै करो किस और हो तुम तै करो किस और हो शहिदे आदम को हमें बार बार याद करना चाहिए और यह कोई सांक्रितिक मामला नहीं है यह हमारा जीवन का एक दर्शन है शहिदे आदम भगश्तिक ने अपनी जिन्दगी के शुरुवार बहुत कम समय उनको मिला था 1925 से लेक एकत्य छे साल बहुत कम समय उन देश में राजिति में रहे उसके पहले और उसके बार में बहुत लोग बहुत प्रभूग नेता देश में राजिति नेता हुए जो लंबाई समय तक रहे उनके बहुत करीबी साथी ते श्रीववर्मा जी उन्होंने इक बात किया था यू बहुत महत्रपूर्णा है मैं उसका रिपीट करूँगा उन्होंने कहा कि बहुत कम समय था उनको मालूम था क्योंकि उन्होंने सेच्छा से राज़त चुना था कि शाधत की शाधत कोई बलीदान की इताव चुना नहीं देखा शाधत की एक राजनिती है उन्होंने स्थापिट किया था कि शाधत के जरिये से हम सम्राजबात को नश्टनाबूट करेंगे जो शाधत देने के लिए तैयार है उसे कोई कुछ नहीं कर सकते हैं तो निर्भय से निर्दर से थाप बात करते हैं और इसलिए आपने देखा होगा जागर पढ़ा होगा यो कभी सम्झाता नहीं कि आपने के केस के मामले में यहां तक कि उन्होंने वकील नहीं रखा भागा कोई शिकायत कोई अनुरोद विलाजी सरकार अंगलेजी सरकार के सामने नहीं किया था अलबता सेंट्रल हॉल की बंग कांट के बार में उनके साथ बढ़ू के सदात थे उस केस को असरम वाली साब ने में किसी वकिल को उन्होंने नहीं लिया था यहां था कि उनके वालिद पिताजी ने एक किठी लिखा था जिसको उन्होंने अलोचना की थी किठी लिखे उनकी जेल डायरी में है कि आपने गलत हिया सम्मान के साथ उन्होंने का उन्होंने कभी समझाता नहीं किया कभी आप भगाज सिंग के विचारों के साथ और उनके विचारों के तहट आगे चलने के लिए यहां इकठे हुए हैं और काफी साथियों ने आपको विस्तार से बताया भी है मौजूदा हलात के बारे में बाई दो मिनुट बाद चितना करो मौझूदा हलात के बारे में और जो आगे आने वाला समय उस बारे में बताया अभी हमारे संचालक महुदे कह रहे थे कि जो प्रस्तितियां है उन प्रस्तितियों में हमें लड़ना चाहिए कि नहीं चाहिए लड़ना ही पड़ेगा इस भगजशिंग के विचार थे भगजशिंग के विचारों के तहर हमें लड़ना ही पड़ेगा अगर यह कहें कि ए खटमल जी हम दुआ करते है तो हमें ना काट प्रातना करते हैं हमें ना काट तो वो काटेगा नहीं रुकेगा उस खटमल का इलाज टिक 20 से लाटी से डंडे से जूटे से मसल के करना ही पड़ेगा जिसको आध़त बन गई है खून चूसने की जो 60-60 क्रोल रुपे की गाड़ी में घूम रहे है और इस देश का मज़़ूर किसान शाम को रोटी के लिए लाले हैं उसके याँ आज महंगाई कितनी है निश्चित रूप से इन चीजों से लड़ने के लिए हमें मजबूत संगटन की जरूरत है अजादी के बीच में अगर हमारा मजबूत संगटन होता तो यह हालत हमारी ना होती निश्चित रूप से जिने काले अंग्रेज कह रहे हैं वो हाभी नहीं हो सकते अगर हमारा संगटन मजबूत सुटा है बुरी है आग पेट के बुरे है दिल के दागिये नदब सकेंगे एक दिन बनेंगे इनकलाबिये गिरेंगे जुल्म के महल बनेंगे फिर नए नगर गिरेंगे जुल्म के महल बनेंगे फिर नए नगर अगर कहीं है सोय तो उतार इला जमीन पर तु जिन्दा है इनकलाब जिन्दाब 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 जि ये एक उर्दू शब्द है लेकिन इसकी जो गहराई है वो बहुत और ये नारा सबसे पहले बगत सिंग और उसके साथियों ने दिया था अपनी उस देश को जगाने के लिए उन लोगों को जगाने के लिए जो सोय वे थे उन मजदूर ताकतों को जैसे अभी मेरे युवा साथि ने बताया कि उन मज़़ूर सातियों को जगाने के लिए, महिलाओं को जगाने के लिए, उन्होंने जो सबसे बड़ी बात कही, वो सामराज्यवाद को नश्ट करने की बात कही, उस समय आपको याद होगा अंग्रेजी हुकूमत यहाँ पर थी, अंग्रेजों को भगाने का जो नारा उन्होंने दिया था, कॉंग्रेज और बाकी लोग तो बहुत बाद में आए, लेकिन उन नौ जवानों ने इसका बीड़ा उठाय था, सिरफ पांच-छे लोग लड़के थे, बच्चे थे, जो बहुत ही कमर में, उमर में, 18-19 साल की उम नारा दिया, और उस समय उनकी समझदारी आप अंदादा लगा सकते हैं, कि उस समय इस तरह का नेट भी नहीं थे, ना कंप्यूटर्स थे, ना कुछ था, लेकिन उनकी जो जानकारी थी, पुरे विश्व के सामराज्यवाद के बारे में, वो शायर आज तक भी हमारी नहीं हैं, और उन्हें ने ये नारा दिया था कि समराज्यवाद, ये विश्व कुण्जिवाद है, ये हमारे देश की जड़ों को खोपला करा, और ऐसा नहीं है कि महिलाओं की भागेदारी जो है, देश आजाद कराने में या उस लड़ाई में शामिल नहीं थी, महिलाओं ने ह उनके पास धन था, जो उनके पास विचार थे या जो उनके पास अपना शरीर था, उसके अनुसार उन्होंने उन लड़ाई में शामिल रही, बहुत सी ऐसी महिलाई हैं, ये अलग बात है कि उन महिलाओं को बहुत कम याद किया जाता है, उनमें सहीद भगत सिंग के साथ ह बहुत मशूर हुई तो हम महिलाओं को भी इस विचारधारा को समझने की जरूरत है यह निये कि यह शेद भगत सिंग जी थे तो उसमें महिलाओं का कोई काम नहीं है महिलाओं का सबसे ज्यादा काम है सबसे ज्यादा भागिदारी महिलाओं को ही निभाने पड़ेगी अगर कोई भी लड़ाई की शुरुवात होती है, महिलाएं हमेसा दिल से सोचती है, वो ही लड़ाई को आगे लेके जा सकती है, कितने हमारे सहरानपुर में मजदूरी का अंदोलन इतना बड़ा एक अंदोलन हुआ, शराब के ठेके के खिलापे कितना बड़ा अंदोलन हुआ, वो भूखी जनता चुपन रहेगी। जनता था कि बहरों को सुनाने की कोशिश की थी कि देश की जनता क्या चाहती है। अंग्रेजों की सरकार उस असेंबली में कानून पास कर रही थी। और मजदूरों का शोशन और बढ़ाने के उस कानून के खिलाफ उनका धमा का एक प्रतीक था कि वो शोशन के खिलाफ अपनी लड़ाई को जारी रखना चाहते हैं। जब हम एक लाइन में कहें की भगत सिंग के वीचार क्या थे तो भगत सिंग के वीचार का एक लाइन में मतलब है की शोषण से मुक्ति कि कोई भी मनुष्य कोई भी विवस्था किसी भी दूसरे मनुष्य की या दूसरे वर्गों का शोषण ना कर पाए उनका मूल विचार धारा यही है तो अगर कोई देश किसी दूसरे देश का शोषण करता है तो वो नहीं होना चाहिए अभी रोमा जी न दूसरे अमीर देश और उनकी कमपनिया बाकी दूसरे देशों को गुलाम बनाती हैं वहां की अर्थ्वजशस्था पर कपजा करती है कभी सीधे अपने फौज भेज कर और कभी अपनी कमपनियों के जरी तो देशों का देशों पर शोशण ना हो, सवन जातियों का अन्य जातियों पर शोशण ना हो, उन्होंने अच्छूत समस्या नाम का जो लेख लिखा जिसका जिक्रा आया था आपके सामने, किसी धर्म का दूसरे धर्म पर शोशण ना हो, सामप्रदाइक दंग्या और आले अंग्रेजों के आने से हम पर कोई फरक नहीं पड़ता है यानि उनकी सपनों की जो आजादी थी वो जिस आजादी के लिए लड़ रहे थे वो ऐसी आजादी थी जिसमें साहर मनुष्य बराबर हो हर मनुष्य को समान सम्मान मिले समान अधिकार मिले और मजदूरों के अधिकारों को उसमें उसमें पूरी तरह से सम्मान जनक जगह मिले के भगा सिंग देश की दस फिजदी आवाम के बारे में नहीं सोचते थे वो देश की मेहनतकस आवाम के बारे में सोचते थे वो भारत के मजदूर और किसान के बारे में सोचते थे भगसिंग का सपना था कि मेहनतकस जन्ता के जीवन में नियाए, सम्ता और खुशाली आए आज ये तीनों सब बिल्कुल उलट हो चुके हैं उन्होंने कहा था अगे मेहनतकस अवाम के बीच नियाए स्थापित हो तो आज बताईए भाई ने बहुत सारी उधान देकर बताए थे अभी अपने वक्ते में में कि किसान आंदोलन दिल्ली की सड़कों पर एक साल तक रहां और आज भी जो है उस संगर्श को करने वाले लोग जेल के अंदर हैं तो क्या ये मैनत का सवाम के लिए नियाए है या अनियाए है हमें ये सोचना पड़ेगा जो लोग जन्ता की बात करते हैं वो कितने लोग आज भी बे गुणाई के होते हुए भी आज देश की जेलों में किस कदर अपनी जिनकी काड़ रहे हैं ये हम आप सब अकबारों में पढ़ते हैं पुस्तिकाओं में पढ़ते हैं सातियो भगसिंग ने कहा था इंकलाब की तलवार विचारों की सान परतेज होती है इंकलाब की तलवार अगर आप समाज में बदलाओ चाते हैं तो आपके विचार कैसे हैं आप सोचते कैसे हैं आप समझते कैसे हैं तो अपने मुल्क के सामाजिक आर्थिक राजनीतिक और सांस्कितिक समस्चाओं को देखना उन्हें पर चर्चा करना और उनके खिलाब जनता को लामबंद करना तो एक इस जिवाद हो बर्बाद इंक खिलाब बाद इंगा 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 आपको